करने लगी काफी समय हो गया उदर से बल्राम आ रहे थी कि बात क्या है यह दरिद्र ब्रह्मन और इस कृष्ण कब से इसको गले से चिपकाई हुए है आखिर बल्राम जी ने नजदीक जाकर कि कृष्ण जी के कांदे पर हाथ रखा कि कृष्ण क्या हुआ तुम्हें भाईया देखो मेरा मित्र मेरा मित्र आया है मुझसे मिल्ने आया है मुझसे मिल्ने आया है सुदामा याद करो जब आप गुरुजी के गुरुकुल में थे आप भी मेरे साथ थे तब यह सुदामा थे वो ही सुदामा है हमारा मित्र है सुदामा जी को तो भगवान ने बड़ा आदर सत्कार किया लक्ष्मी जी की सेज सहिया पर बिठाया लिटाया उनके चरण दोए उनके चरण अपने नेत्र के आशों से दोए बड़ी प्यारी कथा है भगवान ने चरण दावे भगवान अपने भक्तों को मिलते हैं अवस्था जब शुद्धतम हो जाती है करने में भी बड़ी आसान है करने में आसान है और अव्या है कभी ख्षय नहीं होती कभी व्या नहीं होता भक्ती एक बार किसे ने जिसने की है उसकी भक्ती नश्ट नहीं होती कभी नहीं कैसे होगी जिसने भगवान की भक्ती की है वो भक्ती तो इटर्नल है आध्यात्मिक है आध्यात्मिक ताका कभी नाश नहीं होता प्रेम इटर्नल है प्रेम सांसारिक वस्तु नहीं है प्रेम कहके पुकारा है वो बात जुदा है जैसे किसी लड़के का एक लड़की के शरीर को देख करके आकर्षन हो जाता है और हो कहता है कि मुझे प्रेम हो गया इस शब्द यहां उप्युक्त नहीं है आकर्षित हो गया यह तो उप्युक्त है उसके सुन्दर बदन को देख करके बलड बॉन्स के बने हुए शरीर को देख करके उसकी चमड़ी को देख करके आकर्षित तो हो गया आकर्षित सब तो उप्युक्त है लिए प्रेम हो गया बड़ी बात है प्रेम तो आत्मा से आत्मा का होता है उसी को प्रेम कहा जाता है प्रेम तो आत्मा का प्रमात्मा से होता है उसी को प्रेम कहा जाता है प्रेम शरीर के इस तर पर होता है उसे प्रेम नहीं कहा जाता है उसे तो काम वासना कहा जाता है लश्ट कहा जाता है मन के इस तर पर होता है उसे भी प्रेम नहीं कहा जाता है वो भी भौतिक इस्तर पर ही है इसलिए उसको भी अटेश्मेंट की कहा जाता है इंटर्टेन्मेंट कहा जाता है मनोरंजन कहा जाता है कि मेरा मनोरंजन उनके साथ होता है प्रेम नहीं प्रेम तो होता है आत्मा से आत्मा के साथ ब्रह्मिशतर पर प्रेम होता है उससे निचे निए तो ये अव्य है ये राजविद्या है अर्जुन और गुप्त से गुप्त है राजविद्या राजगुयम पवित्रम अति पवित्र है इदम उत्तमम और ये उत्तम भी है इसते उत्तम कोई नहीं है राजविद्या राजगुयम पवित्रम इदम उत्तमम प्रतक्षाव गमम धर्म्यम धर्म का मुकुट है करने में प्रतक्ष फलदायनी है सुसकुम आनंद की दाता है परमानंद की दाता है कर्तुम अव्ययों करने में आसान भी है और अव्यय है कभी नाश नहीं होता भक्ती का कभी नाश नहीं होता इसलिए तो भगवान घोशना करते हैं कि नयमे भक्ता हो प्रनिश्यती अर्जुन मैं सत्प्रतिज्या करता हूं मेरे भक्त का कभी नाश नहीं होता क्यों नहीं होता कि भक्ति का नाश नहीं होता भक्ति इटर्नल है आध्यात्मिक है तो भक्ति का नाश फॉर एवर है आपका मनोरण्यन भंग हो सकता है कामवासना भंग हो सकती है नहीं भक्ती जो प्रेम है जो आध्यात्मिक प्रेम है वो कभी नश्ट नहीं होता प्रतक्षावगमम धर्म्यम सुसुकम कर्तुम एव्ययम तो भगवान सरी कृष्ण की भक्ती स्रेष्ट है सर्व स्रेष्ट है जिसके इर्दे में सरदा है वो इसका लाब उठाता है सरदा बिना कुछ नहीं मिलता सरदा इस दा फाउंडिशन सरदा नीम का पत्तर है तो यदि सरदा इर्दे में तो आपकी भक्ति, रूपी, बिल्डिंग भौत इसका इक्रेप्र बन जाए भक्ति का पहाड लग जाएगा परमात्मा को आना ही पड़ेगा, परमीश्र को आना ही पड़ेगा उस गोविंद को आपके लिए आना पड़ेगा, गरूर की सवारी करके सिमर सिमर नर उतरई पारा भगवान का इस्मर्ण सबसे सरिष्ट है सभी कालो, सभी औस्ताओं में यह अर्जुन मेरा इस्मर्ण कर इस्मर्ण भक्ति है सरवण भक्ति है सुनना, भगवान के विश्चे में सुनना भक्ति है सरवणं कीर्टनं विश्णोहु इस्मर्णं पाद सेवनं अर्चनं बंधनं दाश्यं साक्यं आत्म निवेदनं इन नो भक्ति के रास्ते बतलाएं भगवान को प्रसंद करने के नव मार्गों से भक्ति प्रबल होती है आपकी ये दिन में से कोई व्यक्ति एक भी मार्ग को सब प्रतिशत अंगी कार कर ले यानि पूरी तरह से उस मार्ग पर चले तो उसको भी भगवान की प्राप्ति हो जाती है स्रवनम कीर्टनम विष्णो इसमरनम पाद सेवनम अर्चनम बंधनम दाश्य मुसाकि दाश्यता में भगवान की सेवा है भगवान की सेवा वात्सल्यता में भी है माय शुदा मक्षन निकालके भगवान स्रीकृष्ण को खिलाती है यह वात्सल्य भक्ति है हनुमान जी भगवान शरीराम की सेवा करते है यह दाश्य भक्ति है बिदुर जी विवीश्र यह सब दाश्य भक्ति के इस्तंभ है है स्रेष्ट भक्त है प्रेमा बक्ती गोपियों की है स्रेष्ट बक्ती परमस्रेष्ट बक्ती है गोपी भाव स्रेष्ट भाव है इससे उपर कोई भाव नहीं Conjugor love with God इस सबसे स्रेष्ट भाव है भगवान से प्रेम करना भगवान की प्रेमी का बनकर यह आत्मा भगवान का अंश है भक्त दो प्रकार से भगवान को प्रसंद करते हैं या तो प्रेमी बनकर या प्रेमी का बनकर प्रेमी का का भाव प्रेमी भाव से भी स्रिष्ट है प्रेमी भाव सका भाव है स्रिष्ठ है अर्जुन का भाव है उधव का भाव है सुग्रीव का भाव है इस स्रिष्ठ भाव है लिए प्रेमी भाव इससे भी स्रिष्ठ है वो गोपी भाव है भगवान को आलिंगन करने के अविलाश आए भगवान के साथ विहार करने के अविलाश आए भगवान को अपने दिल में समाए बसाए रखना तिन और रात और उनकी विरह में तड़पना ये उच्छतम गोपी भाव है भगवान के लिए मा ये शुदा माखन निकालती है ये वाद सल्ल भाव है भगवान को अपना पुत्र समझ के पालती है ये वाद सल्ल भाव है जैसे एक मा अपनी पुत्र का हर तरह से ध्यान रखती है उसी प्रकार से भगवान को हर प्रकार से सुख देना चाता है उनको सुखी करना चाता है उनको प्रसंद करना चाता है पुत्रुवत ये वाद्शल भक्ती है तो आपके अंदर जो भी भाव प्रगट हो रहा हो सच्चे रूप से उसी भाव में आप भक्ती कीजिए लिए दास भाव स्रेष्ट भाव है दास भाव से दास भाव भी हमको प्रापतो तो हम बड़े भाग साली है गोपी भाव तो बहुत उचा इस्तर है वहां पर त्यार नहीं दीजिये ये संसार में बठके हुई आत्माओं को कहा से गोफी भाव मिलेगा दास भाव मिल जा उसके लिए अनुग्रह कीजिए प्रार्तना कीजिए भगवान से कि हमको अपना दास बना लो मीरा भाई दास भाव मांग रही है कि हमको चाकर बना लो हमको चाकर राको गोविंद हमको कुछ मत दो हमको अपना लौकर राक लो मीरा भाई एक स्रेश्ट भक्त भी चाकर बनने को प्रार्थना कर रही है फिर हम बोले कि हम गोपी भाव में चले ही आए ये तो आपकी भक्ती प्रकरता पर जाती है तब गोपी भाव उद्य होता है आपकी भावना में ये पृत्थम दर्जा नहीं है ये तो पाँच्वा दर्जा है पहले दर्जे पर शान्त भाव है दूसरे पर दास्त भाव है दासका भाव तीसरे पर सका भाव है चोते पर बात्सल भाव है पाँच्वे पर उत्तम सिखर पर जाके गोपी भाव है ये इसलिए हमको बगवान की सेवा करते हुए भवजन करना चाहिए बगवान की सेवा जिसनी भी सामर्थता हो उस सामर्थता से बगवान की सेवा करनी चाहिए ये भगवान की प्रिर्णा है हमको भगवान इस राजविद्या का वरण करते हुए आगे बढ़ रहे हैं और कह रहे हैं कि एसरद धाना पुर्सा दर्मश्याष्य परंतप एप्राप इमाम निवर्तंते मृत्यु संसार वर्त्मनी भगवान कहते हैं कि जिन पुर्सों के इर्दे में सुरदा ही नहीं है धर्म के बारे में कुछ वो जानते ही नहीं है अधर्म में ही जिनोंने कदम रखा हुआ है या अज्यानता में ब्रह्मित हो रहे हैं अंदेरे में चल रहे हैं उजाले को पहचानते ही नहीं जिनके इर्दय में कोई सरद्धा नहीं यह चोटी मोटी सरद्धा है तो वो डगमगाती हुई जैसी सरद्धा जिसे कोई value नहीं ऐ सरद धाना पुर्सा धर्मश्याश्य परंतप ऐ प्राप्य माम निवर्तंते मृत्यू संसार वर्त्मनि ऐसे पुरुस्तो बार बार ये संसार में ही मृत्यू के ग्रास बनते हैं मृत्यू के आहार बनते हैं ऐ प्राप्य माम वो मुझे प्राप्त नहीं करते हैं कैसे प्राप्त करेंगे लिए भगवान ने तो बोल दिया आप लोग भी जानते हैं मिना सुर्द्धा के आप भगवान को कैसे प्राप्त करोगे आप भी जानते हैं इस बात को लिए भगवान ने भी बोल दी हो बात भगवान सिंपल सर्रल इर्दे से यह ज्यान दे रहे है सर्रल इर्दे में जो आया उन्होंने बोल दिया कि अगर सर्दा नहीं है तो तुम कैसे मुझे प्राप्त करोगे जब तुम धर्म के बारे में जानते ही नहीं तो मुझे कैसे प्राप्त करोगे जब आत्मा का ग्यान भी तुमको नहीं है कि तुम एक आत्मा हो तो मुझे कैसे प्राप्त करोगे मुझे कैसे जानोगे जब तुम इतना ही जानते हो कि मैं एक शरीर हूँ अब मैं बुड़्डा हो गया अब मैं मर गया तो तुम धर्म के बारे में क्या जानते हो कुछ नहीं जानते जब कुछ नहीं जानते और कुछ भी सरद्धा तुमारे अंदर नहीं है तो भला मुझे कैसे प्राप्त करोगी अरे मुझे प्राप्त करने के लिए तो आपके इर्दे में द्रड सरद्धा होनी चाहिए मेरी द्रड सतत वक्ती होनी चाहिए मेरा सतत इस्मरन होना चाहिए मुझसे प्रेम होना चाहिए सतत ज़से तेल की दार सतत गिरती है ऐसे प्रेम सतत बहना चाहिए रिदे से भगवान की प्रति तो सरद्धाई नहीं तो भगवान की प्रति कैसे होगी ऐसरद्धाना पुरसा धर्मशाश्य परंत परंतफ कहा है जो अपने शत्रों को सजा देता है अर्जुन का नाम परंतफ दिया है परंतफ जिसको देखते ही शत्रु भागते हैं काम, क्रोध, मद, मो, मत्सर, लालच ये विशेश शत्रु हैं ये अर्जुन के पास नहीं ठिकते अर्जुन को संबोधित करें, परंतफ कहकर, हे परंतफ ये कहां से तुझे मोह आ गया कि मेरे मर जाएंगे, मोह तो तेरे पास ठिकता ही नहीं ये आर ए चेस्ट आई ये राव दाइनेमीज, तुम तो अपने शत्रों को सजा देने वाले हो इसलिए भगवान के एक-एक वानी में ग्यान वान है, ग्यान का बान छुपा हुआ है अर्जुन को बान मार रहे हैं परंतप कहकर के, अर्जुन मोगरस्त है, संसार मोगरस्त है भगवान ने बान मारा है परंतप कहकर के, कि तुम ब्रह्म स्वरूपा आत्मा हो तुमसे तो ये काम करोध मदमो भैवीत होते हैं, तुमारे पास नहीं फटकते, फिर ये तुम्हें क्या हो गए आज कि तुम कामी बने हुए हो, भोगी बने हुए हो, क्रोधी बने हुए हो, मोहित हो रहे हो मेरे और मैं और मेरे पर, इस शरीनों पर, इन खजानों पर, इन कार और बंगलों पर, इस पद और प्रतिष्ठाओं पर एस रदधाना पुर साप धर्मशचाश्य परंटफ और आप प्राप इमाम मुझे प्राप्त नहीं कर सकते जिनके इरदे में सरदधा नहीं है, वो मुझे जानी नहीं सकते, प्राप्त करنا तो बहुत दूर है तो बताएए जिन लोगों के इर्दे में भगवान सिरी कृष्ण के प्रती एक प्रतिशत भी सरदा नहीं है और वो गीता की व्याख्या करते हैं उनको कैसे भगवान समझ भगवान की समझ प्राप्त होगी भगवान की बिसे में वो बला क्या व्याक्या करेंगे और क्या भगवान को जानेंगे और कैसे भगवान को प्राप्त होंगे जिनकी नीम खोकली है वो कैसे भवन उठाएंगे उठाई नहीं सकते कैसे कदम उठाएंगे भगवान की और भक्ती की और भगवान के धाम की और जाने के लिए मोक्ष को पाने के लिए जिनकी सरदाई, सरदारूपी नीम खोक लिए है कैसे कदम उठाएंगे पंगा आदमी कैसे आगे कदम बढ़ाएगा जिसके पाउं काम ही नहीं करते हैं ऐसे ही है जिनकी सरदाई खोक लिए है सरदाई नहीं इरदे में बगवान के प्रति सरदा नहीं है और वो गीता की व्याक्या करते हैं ऐसी व्याक्या हैं जूट हैं गीता के पवित्री स्लोकों के साथ में पोती हुई श्याई है जिसमें केवल उनकी ही वासना चुपी हुई है भगवान कहना क्या चाते हैं और वो कह क्या रहे हैं अपने स्वार्थवश पवित्र भक्त के भगवान के शुद्ध भक्त के मुक से निकले हुए हुआनी सुननी चाहिए समझनी चाहिए तद्विद्धी प्रणी पातिन परीप्रशनेन सेवया उब्देख्षंतीते ग्यानम ग्यानिनह तत्व दर्शना जिन ग्यानी भक्तों ने मुझे तत्व से जान लिया है उनके चरणों में हे अरजुन जाकर प्रणाम कर और उनसे वो विद्या प्राप्त कर जिस विद्या के प्राप्त हो जाने से मेरी भक्ती मेरी पराभक्ती की प्राप्ती होती है मेरी प्राप्ति होती है सरद्धा ही नहीं है ऐसे गुरू के पास जाके तुम क्या लोगे भगवान को समझ लोगे नहीं भगवान के प्रति सरद्धा नहीं है ऐसे गुरू के चक्कर में जाके क्या लोगे मोक्ष को प्राप्त कर लोगे नहीं भगवान के धाम को प्राप्त कर लोगे? नहीं भगवान को प्राप्त कर लोगे? नहीं भगवान के समझ लोग जान लोगे? नहीं नहीं जान सकते हैं नहीं कदम बढ़ा सकते हैं ऐसे गुरुओं के पास जाके तेली के, कोलू के बैल तो बन सकते हो कि यहाई जनम मरण जना ब्यादी में चक्कर लगाते हो बस बाकि एक कदम भी इटर्निटी की तरफ आपका नहीं उठता यह दिया आपके इर्दे में सरद्दा नहीं यह आपका गुरु कोई शुद्ध भगवान का भक्त नहीं यह मृत्यू संसार से नहीं निकल पाता है बार बार मृत्यू का ही भोजन बनता है मृत्यू के मुख में जाता है जनम मरण जराव्यादी के चक्कर में भटकता है बारवाद पुनरपी जननम पुनरपी मरणम बार बार अलग-अलग माताओं के गर्वों में जाके उल्टा लटकता है कर्मों के अनुसार मुझे प्राप्त नहीं होता मेरी प्राप्ति तो मेरे शुद्ध भक्तों को ही होती है उस परमधाम की प्राप्ति मेरे शुद्ध भक्तों के लिए है जिनके हिर्दे में सर्दा नहीं सर्दा भी तीन प्रकार की कही है वो भी बहगवान आगे गीता में समझाएंगे सतोगोनी सरदा, रजोगोनी सरदा और तबोगोनी सरदा तबोगोनी सरदा जिनके अंदर होती है वो कहते हैं भगवान कि वो भूत प्रेतों को यक्ष किनन राक्षसों को पूसते हैं या अपने बोसों को प्रसन करते हैं अपने बोस के परती सरदा होती है सरदा तो उनके हिर्दै में होती है लिए अपने बॉस के परती सरदा होती है अपनी फैक्टरी के परती सरदा होती है अपनी औरत के परती माबापों के परती सरदा होती है अपने बुरे करमों के परती सरदा होती है तमों गुणी लोगों की बूत प्रेतों की और जादु टोने करने वाले गूरुओं की प्रति सर्दा होती है ये सर्दा किस काम की? ये सर्दा तो नरक में ले जाने वाली सर्दा है माता पिता मैंने इसलिए कहा कि शरीरों के प्रति सर्दा होती है कि ये मेरा मैया है ये मेरा बाप है ये मेरा भाई है ये मैं हूँ और कौन है पता नहीं मरने दो सबको ये तमोगुनी सर्दा है भूत प्रेतों की सर्दा है रजोगुनी सर्दा है देवताओं को पूझ रहे हैं लोग क्योंकि उनको संसार का बैभव चाहिए धन चाहिए, पुत्र चाहिए, पद चाहिए, प्रतिष्टा चाहिए तो देवताओं को पूझ रहे हैं युद में फत्य पाने के लिए दुर्गा माताओं को पूझ रहे हैं काली माता, चामुंड्या माता, शंकर भोलेनात, ये रजोगुनी स्रद्धा है, सतोगुनी स्रद्धा में आद्मी भजन करता है, मुझे जाननी की कुशिश करता है, मेरी सेवा में आता है, मेरी शरण में आता है, और सिद्धी को प्राप्त करके जब सिद्ध हो जाता है तो मुझे प्राप्त करता है मेरा धाम प्राप्त करता है मुझे प्रसंद करता है मैं उससे मिलता हूँ आकर तो यह सरदा है सरदा बेना भगवान की प्राप्ति नहीं है भगवान को पाने के लिए तो भगवान के प्रती अटूट सरदा होनी चाहिए और सरदा और विश्वास में बहुत भेद है ये भी जान लेना विश्वास तो आज आपका है कल टूट सकता है जैसे एक मित्र के साथ आप विश्वास सकते हैं कि मेरा मित्र के साथ मेरा बहुत विश्वास है कभी आपने मित्र को दसजार रूपे दिये कि मेरा मित्र है दे देगा वापिस लोटा देगा मुझे विश्वास है और जब वो नहीं लोटाता है तो आपका विश्वास तूट जाता है पिर आप कहते हो मैंने तेरे उपर विश्वास किया था तू कहता था पूर्ण मासी को दुग्मा अब तो कई पूर्ण मासी निकल गई देता क्यों नहीं मेरे पैसे कैसा मित्र है तू तेरे उपर मुझे कोई विश्वास नहीं चला जाए इधर से आपका विश्वास तूट गया विश्वास ऐसी चीज़ है जो बनता और बिगरता है यह नहीं संसार का है सुर्दा है वो आत्मा की भावना पवित्र भावना में जड़ जमाता है सुर्दा जमाती है सुर्दा एक बर जड़ जमा लेती है तब तूटती नहीं आपके सामने मृत्व भी आए नहीं तूटती तकलीफ है नहीं तूटती जिसके सुर्दा गहरी जड़ जमा की भावान की प्रती है वो सुर्दा कैसे तूटेगी नहीं तूटेगी उसके सामने कितनी भी आपत्ती बिपत्ती हाए सुर्दा नहीं डगमगाएगी वो दुख में भी राम का नाम लेगा सुख में भी राम का नाम लेगा महलों में भी उसको वास दिया जाए तो भी उसको नहीं भूलेगा उसके ही गुणगान करेगा उसको ही धन्वाद देगा और अत्त दुखों में भी चला जाए तो भी उसको धन्वाद देगा उन दुखों को भी बगवान का ही परशाद समझ के ग्रहन करेगा और सोचेगा कि कोई भगवान की कृपा से कोई मेरा पाप कट रहा है इस दुख के कारण जब पाप उसे उरिण हो जाऊँगा तो सुखी मिलेंगे लें सरद्दा नहीं तूटेगे सरद्दा आड़ी बनी रहेगे नहीं डिगेगे सरद्दावा लबते ग्यानम सरद्दावान ही ग्यान की प्राप्ति कर पाते हैं राजविद्या को प्राप्त कर पाते हैं जिनकी सरद्दा गीता के उपर है गीता का ग्यान पर प्राप्त कर पाते हैं जिनकी सरद्दा नहीं है वो कैसे करेंगे गीता ग्यान तो उनको ही प्राप्त होगा जिनकी सर्दा गीता पर है जिनकी सर्दा कहीं अन्यत्र है उनको कैसे गीता का ग्यान प्राप्त रो भवा ने कहा है कि ए सर्दधाना पुर्सा धर्मशाश्य परंतप ए प्राप इमाम निवर्तंते मृत्यु संसार वर्त्मनी ये मृत्यु संसार में बार-बार आते रहते हैं जनम लेते हैं, मरते हैं बुड़ापा आता है, डुकरा जाता है बीमारियां गेर लेती हैं कैंसार डाइबिटिक्स, टीबी, दमा और कोई आखों से दिखता बंद हो जाता है दाथ सारे निकल जाती है मुँ में बास आती है, जुर्यां चेरे पर हो जाती है कोई मिलना बेटना भी पसंद नहीं करता रिष्टेदार और मित्र लोग भी आते बंद हो जाती है बुड़ापा कोई नहीं चाता लिए बुड़ापा आता है, मृत्यु आती है फिर पुनर जनम होता है जवानी में लाग समिश्याओं से जुजे फिर बुड़ापा आ गया फिर मृत्यु आ गया फिर कहीं कोई मा के कर्मों के अनुसार किसी मा के गर्म में जाके लटकते हैं छोटे से, पिंड़ की तरह हात पाव निकलते हैं, सर निकलता है उँआँआँआँआँआँआँआँआँआँआँआँआँआँआँआँआँआँआँआँआँआँआँआँआँआँआँआँआँआँआँआँआँआँआँआँआँआँआँआँआँआँआँआँआँआँआँआँआँआँआँआँआँआँआँ